हर हर महादेव प्रिय तुला राशी के साथ यों 7 अक्टूबर 2024 का दिन आप लोगों के लिए किस प्रकार के योग संयोग लाया है कैसे आपके धन और सुख में होगी बड़ोतरी महादेव की कृपा से बनेंगे फलदाई योग चलिए जानते हैं आश्विन मास के शुकल पक्स की पंचमिती थी और इस दिन नवरातरी के पाचवे दिन मादरुगा के पंचम सौरूप मास कंद मातक की बाचना की जाएगी नवराद्रे के पाचवे दिन आयूशमान योग, सरवाद, सिद्धी योग, अनुरादा नक्षत्र का सुपस्योग बना है इस दिन आपका भग्या है, 90% साथ देगोर आपका लगी कलर वाइट रहने वाला है साथियो इस दिन तुलाराशी के जात्गों को काफी फाइदा मिलेगा, जैसे कुछ पुराने निवेस्टे अच्छा लाब हो सकता है नोकरी करने वालों को अच्छा ओफर मिलने की संभावनाई है कुंडली में चंदर देव की सिती मजबूत रहेगी, जिससे मानशिक शान्तिक आनुभाव होगा मादरुगा के साथ बगवान श्यू की कृपा प्राप्त होगी, जिससे इस दिन आपके धन धानने में जबरदस्त वृरधी होगी साथियो इस दिन आपकी लव लाइफ काफी अच्छी नजरा रही है, वेवाहिक जीवन भी काफी शानदार बना हुआ है आप छोटी मोटी आत्राओ पर लगे रहेंगे, आपके परिवार के फैमिली मेंबर्स, आपकी पत्नी, कोई भी इस दिन सोपिंग करता हुआ नजरा रहा है साथियो इसके साथ ही तुलाराशी वालों के लिए दिन अतिन फल्दाई है, क्योंकि मातारानी की कृपा से अचानक धन की प्राप्ती होगी और कहीं अच्छा निवेस करने का मन भी होगा अगर विधार्तियों ने इस समय कोई परिक्षा दी है तो उसका परिणाम उनके पक्स में आएगा परिवार में किसी सदेश्य की सरकारी नोकरी लग सकती है या फिर किसी सरकारी योजना से अच्छा लाब हो सकता है आप नए बिजनेस की सुरुआत भी कर सकते हैं जिससे आपको अच्छा खासा मुनाफा होगा नोकरी करने वालों को नए अवसर प्राप्त होगे जिससे आपके करियर में विर्दी होगी जीवन साती के साथ अगर कोई अन्बन चल रही थी तो वो खतम हो जाएगी पूरे परिवार में एकता दिखाई देगी शाम के समय देव दर्शन का लाव लेंगे घर के चोटे बच्चों के साथ अच्छा समय बीतेगा किसी बड़े बुजर्की आप सेवा करेंगे इस दिन या तो घर के बार या फिर घर में साथ ही इस दिन आपका मन धार्मिक प्रवर्टी का कुछ जादा ही रहने वाला है इस दिन आप अपने पिता के सयोग से अपने जीवन में कोई बड़ी उपलब्दी हासल कर पाएंगे पिता के सहायता से आपको धन भी मिलेगा और सम्मान भी मिलेगा इस दिन को मंगलकारी कैसे बना सकते हैं शिव चालिसा के पाठ के साथ दुरगा चालिसा का पाठ करे मा को इलाईची का और मिसरी का भोग लगाए और लाल फुल अरपन करे